नमस्कार बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में। मैं हूँ chef girish dubey और आज की रेसिपी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में फ्रूट सलाद और फ्रूट प्लेटर बनाएँगे। सबसे पहले हम फ्रूट को छील लेते हैं और उसके बाद में आप लोगों को दिखाएँगे। तो सबसे पहले हम फ्रूट छीलना बताते हैं आप लोगों के लिए। मस्क मेलन को छीलेंगे सबसे पहले। ये देखिए कट करा हमने और इसको हाँ गोल होता है, ये मस्क मेलन गोल होता है, तो हल्का तिरछा नाइफ करके छीलेंगे तो हमारा वेस्टेज नहीं होगा। ये देखिए हम कैसे तिरछा नाइफ छील रहे हैं करके। इससे क्या होता है कि वेस्टेज नहीं होता कि कोई सीधी चीज़ होगी तो उसको सीधे नाइफ से छीलने में अच्छा है, और ये क्या है गोल होता है तो हम एक जैसा छीलेंगे तो वो वेस्टेज हो जाएगा। चलिए हम साफ़ कर लेते हैं। हमने मस्क मेलन छील लिया है कट करने के लिए, और इस तरीके से हम इसको तरीके से हम साफ़ कर लेंगे। और जितना अच्छे से हम क्लियर साफ़ और जितनी अच्छी साफ़ कटिंग करेंगे हम उतना अच्छा लगेगा। और ये देखिए इस तरीके से, और ये पपैया, तो इस तरीके से हम इसको क्लियर बना लें, साफ़ कर लेंगे। और आप लोग ये वेस्टेज मत समझना, इसको हम यूज इनको काट लेना है। ये कट के लिए है और ये ये भी वेस्टेज नहीं है। सब आप लोग बताएँ जो भी निकलता है इसको मिक्स करके हम जूस बना लेंगे। ये हमारे वाटरमेलन, तो इस तरीके से साफ कर लेंगे हम वाटरमेलन को। और ये पाइनएप्पल पल ख़राब निकलेगा, अभी हमने काटे ही है लेकिन ये पाइनएप्पल हंड्रेड परसेंट ख़राब निकलेगा। ये देखिए आप लोगों ने बोला था पाइनएप्पल ख़राब निकलेगा, अभी तो अच्छा दिख रहा था बट ख़राब कैसे निकल गया। ये देखिए, तो पहचान करना ज़रूरी है। ये देख लिए पूरा पाइनएप्पल ख़राब निकला, ऊपर से तो बढ़िया दिख रहा था, बस एक पीस निकला है पाइनएप्पल का, बाकी पूरा ख़राब निकल गया। अब मैं दूसरा पाइनएप्पल काट लेते हैं। मैं तो काटते ही पता चल गया था ये पाइनएप्पल ख़राब है। चलिए ये बढ़िया है, ये ख़राब नहीं है, ये पाइनएप्पल हंड्रेड परसेंट ये अच्छा निकलेगा। तो चलिए देखते हैं ये अच्छा निकलेगा ख़राब निकलेगा। वो तो मैंने आपको बताया था कि ख़राब निकलेगा, वो ख़राब निकल गया। ऊपर से अच्छा दिख रहा था, ये अभी तक तो अच्छा है, ये यहाँ से भी अच्छा है। इस तरीके से छीलना पाइनएप्पल, ये देखिए मैंने दिखाया ना, हल्का तिरछा करके चाकू छीलना चाहिए। ये देखिए हम तिरछा कर रहे हैं चाकू के लिए, छीलते समय ऊपर से दोनों चीज़ आपको दिखाएँगे। ये कट फ्रूट के लिए है जो, और ये जूस के लिए, जिसमें थोड़े थोड़े ये दिख रहा है आ, लगा हुआ पाइनएप्पल के छिलके जैसे, ये जूस में जैसे जूस के लिए छीलने चाहिए और ये साफ़ सुथरा कट फ्रूट के लिए छीलने चाहिए, प्लेटर बनाने के लिए इस तरीके से। और इस तरीके से छीलने चाहिए जो हमें हल्का सा उसमें जो उसके वो दिख रहा है पाइनएप्पल के छिलके जैसे लगे, ये जूस के लिए छीलने चाहिए ऐसा। तो हमारा वेस्टेज नहीं होगा, जूस में हमें वेस्टेज नहीं करने चाहिए, जूस निकल जाता और ये कट फ्रूट के लिए। तो ये दो तरीके से आपको हमने पाइनएप्पल दिखाया छील के एक ही पाइनएप्पल में कि आप जूस के लिए कैसे छीले और कट फ्रूट के लिए कैसे छीले। और जो बीज का है ये हम जूस में यूज ले सकते हैं। बीज के जो हमने डंठल निकाल दिया, जो डंडी होती मोटी कड़क लगती खाने में, वो कट फ्रूट में अच्छी नहीं लगती, इसका आप निकाल के जूस भी बना सकते हैं कट करके। और ये हमारा पाइनएप्पल, इसको भी इस तरीके से ये पाइनएप्पल। अब बनाते हैं हम प्लेटर। देखो पूरा पाइनएप्पल मस्त साफ सुथरा निकला। और आप छील लेते हैं पाए पपैया, पाइनएप्पल छील लिया, अब पपैया, पपैया अच्छा है, पपैया ख़राब नहीं निकलेगा, ये मस्त है। ये छील लिया, मेरे थोड़ा ही से चाहिए तो आधा कट, थोड़ा सा कट कर लेंगे। और एकदम पतला छिलका ना छीलें, कंजूसी ना खाने, खाने में अच्छा नहीं लगता, वो कड़क लगता है। तो हमेशा उतना ही छीलें जैसे आप लोग दिखाया मैंने, ऐसे छीलना चाहिए। और ये हमने काट लिया, हमें प्लेटर के लिए थोड़ा ही सा पपैया चाहिए, ये देखिए। तो इस तरीके से इसका हम ये साफ कर लेंगे। ये पपाया साफ कर लिया हमने। और ये देखिए इस तरीके से हम ये पपैया को कट कर लिया। तो ऐसे सारे फ्रूट को ऐसे ही काटना है। और फिर हम प्लेटर लगा के दिखाते हैं आप लोगों को। सारा फ्रूट इस तरीके से ही काटना है हमें। ये प्लेट लगाया, नीचे ये चाकू पे रखा और ये गया प्लेट में। तो इस तरीके से हम प्लेट में हाथ से उठाएँगे तो ये इधर उधर भागेगा। और इस तरीके से हम ये प्लेट में लगा लेंगे। तो ये तो ये तो एक प्रकार से ऐसे लगा सकते हैं आप। प्लेटर आप गोल प्लेट में लगाना है, प्लेट इस तरीके से आप प्लेटिंग कर सकते हैं इसमें। पाइनएप्पल, तो चलिए पाइनएप्पल भी दिखाते हैं। इस तरीके से कट कर लेंगे। सारा फ्रूट ऐसे ही कट करना है, आपको दिखाया मैंने जो। और ये उठाने का, ये देखो चाकू नीचे लगाया, उठाया, ये प्लेट में गया। तो ये इस तरीके से हम पाइनएप्पल। तो चलिए हम इसको फ्रूट सलाद बना लेते हैं। और ये हमने फ्रूट मिक्स करा, सारे फ्रूट मिक्स है, पाइनएप्पल, पपैया, मस्कमेलन और वाटरमेलन। आपके पास जो भी फ्रूट है, चाट मसाला डाला हमने। और आप जिस क्वांटिटी में लें उस क्वांटिटी में डाल दीजिए। और हमने डाला है पाँच से सात ग्राम। और ये हमारा फ्रूट थोड़ा सा और हल्का सा रेड चिल्ली पाउडर दो से तीन ग्राम, लेमन एक पीस निचोड़ेंगे, ये देखिए।
और लेमन डाला और इसको मिक्स कर लेंगे हम फ्रूट सलाद के लिए। और इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारी फ्रूट सलाद रेडी। बस बहुत ही सिंपल है। इसमें चाहो तो आप काला नमक भी डाल सकते हैं और हमें पुदीना के पत्ते तोड़ कर डालेंगे। इसको हम चॉप नहीं करेंगे। चॉप काटते हैं तो पुदीना काला पड़ जाता है, तो पुदीना के पत्ते तोड़ के डालना चाहिए तो काला नहीं पड़ेगा। और ये हमारी फ्रूट सलाद रेडी। तो इसमें आप चाहते हैं तो काला नमक भी डाल सकते हैं, हमने नहीं डाला है। फिनिशिंग दिखाएंगे, पतले स्लाइस काटना है और हम बिल्कुल सिंपल सा गार्निशिंग दिखा रहे हैं आप लोगों के लिए हम। और ये देखिए इस तरीके से इसको हम लगा लेंगे। ये इस तरीके से इस पे हम ये देखिए ऐसे लगा लेंगे और बहुत सुंदर दिखेगा। बस एक के पीछे एक रखते जाना है इस तरीके से और ये रेडी। ये देखिए इस तरीके से इसको हम लगा लेंगे तो सुंदर भी दिखेगा और अच्छा भी लगेगा देखने में। आपके पास जो भी फ्रूट है, आपको एग्जाम्पल मैंने लगा के दिखाया है और इसका हम उससे देखने में हमारा बहुत सुंदर दिखने लग जाएगा। और अनार अभी रेड नहीं आ रहा एकदम, ना तो और मज़ा आ जाता देखते देखने में। और चेरी लगा दी एक दो ऊपर से हमने, तो हमारा और सलाद और सुंदर दिखने लग गई। तो इस तरीके से आप लोग सर्व कर सकते हैं। इसमें ब्लैक ग्रेप्स डाल दीजिए, ग्रीन ग्रेप्स डाल दीजिए आपके पास है तो और सुंदर लगेगा आपका सलाद, फ्रूट सलाद। तो इस तरीके से आप लोग फ्रूट सलाद बना सकते हैं। और आपको हम प्लेटर एक और दिखाएंगे लगा के। तो हमारी रेसिपी अगर आप लोग अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलिए। आप लोग हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आप लोगों को अपडेट मिल जाएगा। तो देखिए कितनी सुंदर लगने लगे फ्रूट सलाद। आप जैसे भी चाहते वैसे आप गार्निशिंग इसमें कर सकते हैं। एक सिंपल सी गार्निशिंग करके दिखाया आप लोगों की, इस तरीके से आप लोग सर्व कर सकते हैं। कुछ भी नहीं करा इसमें, हमने काटा और ऐसे ही रख दिया। और आप लोगों अगर हम अच्छी जो गार्निशिंग दिखाएंगे तो आप परेशान हो जाएंगे। जो सिंपल सिंपल होती है वो बता रहा हूँ कि आप इस तरीके से आप लोग भी बना सकते हैं उसमें। और आप लोग बोलेंगे तो फिर आप लोग डिजाइनर दिखाऊंगा मैं, जो बहुत थोड़ा सा टफ होता है बनाने में। तो चलिए प्लेटर लगा लेते हैं। फ्रूट लिया मैंने, ये देखिए फ्रूट काट लिया था, फ्रूट काटा और इस तरीके से लंबा लंबा हम रख देंगे।
कम फ्रूट में भी हमारा प्लेट भरा भरा दिखेगा। ये देखिए, बड़ा बर्तन में हमारा भरा भरा दिखेगा कम फ्रूट में। कम से कम फ्रूट में भी हमारा ये प्लेटर बन जाएगा। ये देखिए, हमने इस तरीके से लगा लेंगे। मस्क मिलन, वाटर मिलन, जो भी फ्रूट आपके पास है उसको लगा दीजिए, तो आपका प्लेटर भरा भरा भी दिखेगा और अच्छा भी लगेगा। इसको चाहता तो मैं खड़ा भी लगा सकता था, सीधा सीधा, उसमें फ्रूट थोड़ा ज़्यादा लगता, लेकिन हमने दिखाया कि कम फ्रूट में भी आपका प्लेटर भरा भरा दिखेगा। तो इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। बड़ा प्लेटर भी आपका बहुत ज़्यादा फ्रूट दिख रहा है इसमें, तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं। थोड़ा सा गार्निशिंग कर लेते हैं। और ये देखिए, इस तरीके से हम ये लेमन को ये ये देखिए इस तरीके से काट लेंगे। थोड़ा सा गार्निशिंग करके दिखाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम ले लेंगे और इसको हम इस, ये देखिए एक ऐसे लगाएंगे, ये इस तरीके से लगा लेंगे। ये देखिए, और ये लगाया, ऐसे गार्निशिंग कर लेंगे, इस तरीके से लगा देंगे इसको। थोड़ा सा पुदीना रख देंगे और हमारा प्लेटर बहुत सुंदर दिखने लग जाएगा। ये देखिए, ये हमारा फूड प्लेटर कंप्लीट। इस सिंपल सा गार्निशिंग और सिंपल सा फ्रूट, कम फ्रूट में भी हमारा फ्रूट प्लेटर अच्छा दिख रहा है। तो इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। ये देखिए सिंपल सिंपल, और हमने बहुत सारे फ्रूट।